कर दो प्रेंजिस इसी रेस्पी क्षेद सभी का स्वागत है ताज में दो पाव से बहुत ही च्टपटा सा टेश्टी सा नास्त लेकिए हूँ जो आप सभी को पसंद आएगा बहुत ही निव नासता है friends जो आपने अभी तक ना तो खाए होंगे ना तो देखिये होंगे ना इसे बनाये होंगे इसके सामने इस friends समोंसा कचोरी दोनों ही फीके लगेंगे इतना ये नासता है जो टेश्टी सा बनता है को लाइक कर दिजेगा सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर दिजेगा इस रेस्पी को फ्रेंस चरूर से घर पर ट्राय किजेगा तो चलिए मैं इस रेस्पी को शुरू करती हूँ तो यहां पर फ्रेंस मैंने सब्जिया कट कर लिया है तो मैंने मिडियम साइच का यहां पर टमाटर को गोल पिसस में कट किया है एक मैंने यहां पर मिडियम साइच का प्याज लिया था उसे भी गोल पिसस में कट किया है यहां पर मैंने एक पॉयल आलू लिया था बरे ढाल सकते हैं तो में तो भी excited में रख देती हूं और यहां पर मैंने धो पाव लिया है में पास दो ही पाव बचा हुआ था इसी से मैं फ्रैंस बहुत ही नया और टेस्टी सा नस्ता बताओंगी जो घाने में बहुत ही टेश्टी लगेगा तो यहाँ पर मैंने पाव को ले लिया है और इसे बंशेर चाको से 20 से 2 पीशस में कट कर लूँगी यह देखें पेस्लिक्त विश्ट बिलक्ल इस तरह से इसे कट करना है और यह देखे पर अए इसे मैं रख देती हूँ और दुसरा पाव को भी सेम तरीका से इसी तरीका से कट करना है ये देखे इसे भी मैंने ले लिया है और इसे भी मैं धीरे धीरे इस तरह से कट कर लेती हूँ ये देखे इसे अभी मैं प्लेट में रख देती हूँ तो जब भी पाव को काटते हैं तो हलके चाको से काटना है कि पाव है जो बहुत ही नरम होता है थोड़ा भी इस पर दवाब डालिएगा तो ये तूट सकता है तब मैं इसका मसाला रेडी कर लेती हूँ इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप बेशन लिया है ये देखे तन में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है ये देखे अब मैं डालू धोरा सा बिल्कुल ही भूँजा हुआ मसाला ये देखिए ते इसका मैंने फ्रेंस मैंने रेस्पी में डाल रखा है आप वहां से चाहे तो भूँजा हुआ मसाला को देख सकते है तब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल कर इसे घोल को डेडिक कर लेती हूँ एक बार में नह यह देखिये बिल्कुल इस तरह का घोल तयार करना है बिल्कुल ही रेडी हो गया है तो मैं अभी इसे साइट में रख देती हूँ और यहां पर मैंने गैस पर फ्राइपेन रखा है इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है तेल को मैं इस तरह से घुमाते हुए फैला देती ये देखे तेल है जो गरम हो गया है तो मैंने जो पेशन का घोल रेडी किया है इसमें एक कल्चूल मैं डाल देती हूँ और इसे इस तरह से फैला देती हूँ फ्रेंस मैं आदा कल्चूल और घोल को डाल देती हूँ और हलके कल्चों से इस तरह से खुमाते हुए फैला देती हूँ तो इसे जादा आपको ना मोटा रखना है ना जादा इसे पतला करना है यह देखिए तो यहाँ पर मैंने गैस को भी बंद कर दिया है उपर से बारिक कटा हुआ सबजीयों को मैं डाल देती हूँ तो सबजीय को डालते वक्त ध्यान रखिए गया कि हलके हाते से इसे दापते हुए रखना है ताकि सब्जी जब है जो बाहर ना निकले सारे सब्जीयों को मैंने इसी तरह से डाल दिया है फ्रेंस मैंने थोड़ा सा नमक डाला है थोड़ा सा मैंने यहाँ पर मिक्स किया हुआ गोलकी सार डाल दिजिए अब मैं पाव को इस तरह से रख देती हूँ यह देखिए यहाँ पर मैंने सारे पाव को रख दिया है मैंने जो पेशन का गोल रेडी किया है तो मैंने आधा डाला था आधा मैंने रख लिया था तो उपर से मैं पाव को उपर से इस तरह से गिराते पर आजिए लाद मैंधस तेट्य को आए और यहां पर मैंने आकर उन्वाट करता है कमेंये इसे 5 मिनट तक पका लेती हूँ तो यह देखें फ्रेंस 5 मिनट हो गया है और यह बिल्कूल ही रेडी हो गया है तेसे मैं पल्टूंगी नहीं थोड़ा थोड़ा हल्का-हल्का इस तरह से चलनी से कट कर लेती हूँ आप चाहे तो पीजा कटर से भी छे कट कर सकते है यह तो मैं उपर से हलका सा तेल डाल देती हो जिससे ये नीचे से बिल्कुल ही पेन है जो छोड़ देगा पलटने में आपको कोई भी तिकत नहीं होगा बिल्कुल भी ये चिपकेगा नहीं तो मैं आपको पलट के भी दिखा देती हो ये देखे फ्रेंस बिल्कुल ही असानी से यह पेन को छोड़ देता है इसी तरह से सभी को मैं पलट लेती हो यह देख Minnie तो यहाँ पर मैंने सारे पाव को पलट दिया है पाव को उपर से मैं डालूंगे फ्रेंस अब थोड़ा सा चीज तो मैंने चीज को कद्द कस करके डाला है यह देखिए अगर आपके पास है तो जरूर से डालेगा इस नास्ते का टेस्ट जव चार गुना हो जाता है बहुत ही टेस्टी लगता है अगर नहीं है तो कोई बात नहीं आप इसे ऐसे भी बना कर खा सकते है ऐसे भी ये बहुत ही टेस्टी लगीगा दूपर से थोड़ा सा मैंने चिली फ्लेक्स टाल दिया है अब ये बिल्कुल ही रेडी हो गया है गैस को मैंने बंद कर दिया है तो मैं आपको फ्रेंस सब करके दिखाती हूँ तो यहाँ नास्ते को फ्रेंस आप चाहे तो अपने मन पसंद चटनी हो या सौस हो किसी के साथ सब कर सकते है बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा मेरे घर में तो सभी को पसंद है हम लोग तो ऐसे ही इस नास्ते को खा लेते बहुत ही टेश्टी लगता, खासकर कि मेरी बेटी को उसे तो मैं लंच में भी दे देती हूँ, तो सारा ही फिनेश करके आती है, उसे बहुत ही पसंद है, तो फ्रेंस आप भी इस रेश्पी को घर पर मेरे तरीके से चरूर से ट्राइ किजएगा, और यह देखें फ्रेंस त और ऩ करते हैं और आपको मेरी रेश्पी पसंद आए तो प्लीस चनल कोसेती,рахेजीए लेख इस तरह से मैं नय बैलते आते हैं यह घर जरूरे नीर ऄ स्पीलर पूर ही करते रहोंगे फिर मैं मिलूंगी नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई